हेलो फ्रेंड्स आज अपन लोग दिखते हैं NFA को DFA में conversion करने के लिए next problem so next problem अपनी है कि अगर हमारे पास DFA बनाने को आता है जिसमें ये कहा जाता है कि second symbol from RHS is 0 हमने total जो alphabets लिये हुए हैं वो 0 and 1 है 0 and 1 से मिलकर बनने वाले सारे strings जिसमें second symbol from the RHS is 0 हमें consider करवाना accepted NFA बनाना easy है इसके लिए NFA के लिए हम लोग क्या करेंगे Q0 ने 0 दिया Q1 पर आया हम अगर ये मान के चलें कि ये second from the right है तो first from the right के लिए अगला transition करना पड़ेगा जो की 0 या 1 में से कुछ भी हो सकता है इस बात से ही guarantee आ जाएगी कि last symbol कुछ भी हो accept हो जाएगा लेकिन second last हमेशा 0 का transition होगा 1 का transition हमने नहीं दिया है और Q0 पर कुछ भी आ जाएगा चलता रहेगा लेकिन second जैसे ही आएगा वो यहाँ आ जाएगा और यह यहाँ पहुच जाएगा अब हमें convert करना है इस NFA को DFA में NFA को DFA में convert करने के लिए पहले हम लोगों ने बताया था discuss किया था कि पहले हमें NFA की table बनानी पड़ेगी so NFA की table easy है NFA की table यह कहती है आप table की form में ऐसा construction कर लीजे जिसमें starting में 0 और 1 जितने भी input alphabets है वो horizontal और जितनी states हैं उस NFA की diagram में वो सारी mention हो जाएगी जैसे Q0, Q1 और Q2 अपने NFA में 3 states बनी थी जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते है तो यहाँ भी हम लोगों ने 3 states बना दी अब filling करनी पड़ेगी Q0 ने 0 देखा कहां कहां जा सकता है Q0 और Q1 पर जैसा कि इसमें देख रहा हो को Q0 0 देखकर यहां भी जा सकता है Q0 0 देखकर वापिस अपने Q0 पर भी आ सकता है Q0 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 ने 1 देखा तो कहां जा सकता है वो सिर्फ Q0 पर जा सकता है Q1 ने 0 देखा तो Q2 पे जा रहा है Q1 ने 1 देखा तो Q2 पे जा रहा है Q2 0 देख रहा है कहीं नहीं जा रहा Q2 1 देख रहा है यह तो हो गया सिर्फ NFA की टेबल अब हमें convert करना पड़ेगा DFA DFA का पहला rule होता है कि हमें NFA की टेबल से जो first row होती है उसे पूरा को पूरा copy paste करना होता है जैसा कि हम लोगों नहीं आप पर copy paste करा होगा जो NFA की table है इसमें से जो first row है वो हमने पूरी की पूरी copy कर ली इक्जेक डिक्टो copy करी copy करते वक्त बस एक बात का धियान रखना है DFA table के अंदर जितनी भी states होती है उनको हमें square brackets के अंदर mention करना पड़ता है इसलिए मैंने square brackets यहाँ पे लगा है rather than curly brackets देख लीजे first row Q0, Q0, Q1, Q0 यहाँ पर copy हो गई है Q0, Q0, Q1, Q0 अब आपका काम almost हो चुका है करना क्या है इतनी चीजे हमें नहीं बता दी अभी सिर्फ हमने first row copy करिए अब आप यह देखिए कि यह जो RHS वाला portion है यहाँ पर यह वाला portion है इसका मतलब सिर्फ यह वाला portion इस portion में क्या कोई ऐसी states आई हैं जो इस column में कहीं नहीं थी since initially इस column में हमने सिर्फ इस Q0 को अलाउट किया था यहाँ पर एक नई entry आ गई Q0 Q1 तो इसके लिए मुझे यहाँ पर entry करनी पड़ेगी अब Q0 Q1 combinedly 0 देखकर कहा जा रहे हैं वो हमें diagram से पता चलेगा इस diagram से Q0 Q1 combinedly Q0 Q1 और Q2 पर जा रहे हैं Q0 Q1 0 देखने पर combinedly 012 पर जा रहे हैं तो यहाँ हमने लिख दिया 012 Q0 Q1 1 देखने पर कहा जा रहे हैं combinedly Q0 Q1 1 देखने पर Q0 Q2 पर जाते हैं यहाँ लिख दिया Q0 Q2 अब हमारी filling हो गई इतनी क्या हमें इतने portion में कुछ नई states मिली answer is yes Q0 Q1 Q2 भी मिल गई और Q0 Q2 भी मिल गई इनकी भी entry यहाँ करनी पड़ेगी सो माल लीजे मैं पहले इसको pick करता हूँ Q0 Q1 Q2 और Q1 Q2 0 देखने पर देखने कहा जा रहे हैं Q0 Q1 Q2 0 देखने पर इन सब की union पर जा रहे हैं इन सब का union कितना हो गया है Q0 Q1 Q2 5 सब का union हो जाएगा Q0 Q1 Q2 Q0 Q1 Q2 1 देने पर कहा जा रहे हैं Q0 Q1 Q2 1 देने पर जा रहे हैं Q0 Q2 5 पर इन दोनों का union हो गया Q0 Q2 Q0 Q2 की entry गर दी और अगेन Q0 Q2 0 देखने पर कहा जा रहे हैं Q0 Q1 पर डेक्राम से बदल जाएगा Q0 Q2 0 देने पर Q0 Q1 5 Q0 Q1 Q0 Q2 1 देने पर Q0 पर जा रहे होंगे बस काम खतम आपका काम खतम इसलिए हो गया क्योंकि यहाँ पर अब कोई ऐसी states नई वाली नई बची जो इस column में ना आई हो सारी की सारी आ चुकी है अब decide होगा final states का final states आप यहाँ देखिए final state यहाँ पर Q2 है यह Q2 कैसे पता चला होगा इस diagram से और Q2 अगर यहाँ final है तो यहाँ जहाँ जहाँ पर left and right पर Q2 होगा वो final होगा इसलिए मैंने इन दोनों states को circle कर दिया क्योंकि इसके अंदर Q2 है that's it thank you